हम हैं PSSM पत्री जी के संग, हम हैं PSSM सांसों के संग।
दर्शकों, माँ हमें जन्म देती है, चलना सिखाती है, खाना सिखाती है, जीवन का हर छोटे से छोटा काम सिखाती है। पर वही माँ जब हमें हमारे श्वास गुरु से मिलाती है तो जीवन पूरा सकारात्मक हो जाता है। आज हमारे साथ जो मौजूद हैं चिन्मय जी, वो मुंबई से हैं। उनकी माँ ने उनका पूरा जीवन बदल दिया। आइए जानते हैं चिन्मय जी से। नमस्कार चिन्मय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है PMC Hindi में।
नमस्कार। Thank you.
चिन्मय जी, हमें अपने बारे में कुछ बताएंगे?
मैं मुंबई से हूँ, चिन्मय जादव मेरा नाम है और प्रोफेशन से एक्टर और इन्वेस्टर हूँ।
वाओ, एक्टिंग कहाँ कहाँ एक्टिंग करते हैं आपने?
अ, मैंने फिल्म में और टीवी सीरियल में किया है। सोनी टीवी पे क्राइम पेट्रोल जो आता है उसमें हमेशा रहता हूँ और फिल्मों में पैडमैन, अकीरा और पी से पीएम तक, ऐसी बहुत सारी फिल्में की है।
क्राइम पेट्रोल और आध्यात्मिकता, दो अलग अलग पहलू। <laughs> PSSM से कैसे जुड़ना हुआ?
नहीं, हाँ, मतलब वो क्राइम पेट्रोल तो एज एन एक्टर मैं देखता हूँ उसे और हर एक हर एक कैरेक्टर मुझे प्ले करना मिलता है। और आध्यात्मिक में आना ये तो एक रहस्य है और बहुत बड़ी बात है और अच्छी बात है मेरे लिए और सब अच्छे से बैलेंस हो रहा है सब।
वेरी गुड। तो आध्यात्मिकता से कैसे जुड़े आप?
मतलब बचपन से मैं करते आया हूँ, ज्योति ध्यान करता था तो उससे कंसंट्रेशन बढ़ता था और दसवीं तक बारहवीं तक मैंने किया, उसके बाद गैप हो गया कि चलो अभी। फिर जब लॉकडाउन शुरू हुआ उसके बाद तब सब आदत छूट गई थी, मतलब कि वो तो पढ़ाई के लिए था। तो जब लॉकडाउन शुरू हुआ तो माँ शु-, माँ ध्यान करने लगी थी तभी से, तो उसको देख के मुझे लगा बहुत चेंज लगा माँ में, एकदम पॉजिटिविटी थी और आजू बाजू में इतना अच्छा क्लीन वेदर हो गया था सब, तो मुझे अंदर ही अंदर कुछ लगा कि मुझ में भी वो आ सकता है। तो फिर मैं
माँ को देख के आपको ऐसा लगा कि माँ में इतने पॉजिटिव चेंजेस आए हैं, तो उस चीज़ ने आपको अट्रैक्ट किया।
हाँ, और माँ ने पहले बता दी थी करो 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 करके ध्यान में बैठो। मैं बोला नहीं यार इतना टाइम किसके पास है, और वो तो खुद का ही था, मैं कैसे बैठ सकता हूँ इतने टाइम तक। माँ ने बोला, फिर मैं बोला चलो अभी एक बार जो बोली माँ बोले एक बार ध्यान करो जो भी लगेगा करो। फिर बोला ठीक है। तो बुद्ध बनो चल रहा था, उन्होंने मुझे पहला ध्यान किया मैंने और मुझे बहुत अच्छा लगा।
तब मैंने सोचा कि यार कुछ अलग ही हो गया मेरी ज़िंदगी <laughs> एकदम अलग ही फीलिंग थी वो।
एक ध्यान करने के बाद ही आपको ऐसा फील आने लगा।
हाँ, एकदम ज़ीरो स्टेट और अलग ही लगा। जब ध्यान से बाहर आया ना तो एकदम शांतता, कुछ अलग ही शांतता थी जिससे मैं ढूंढ रहा था बहुत टाइम से, वो थी।
तो जब आप ध्यान करते थे तो बुद्ध बनो के पीछे एक विजडम शेयरिंग आती है, वो भी सुनते थे आप?
एक्चुअली क्या होता था, पहले ध्यान किया फिर अच्छा लगा, फिर बोला अरे और दो घंटा, बोला नहीं यार, तभी फॉर्म में कुछ नहीं भरा था मैंने, लिंक वन का, लिंक विंक का कुछ। तो पहले एक घंटा ध्यान करता था, फिर एक हफ्ता तो मैंने सिर्फ ध्यान ही किया। वो बोला कौन करेगा ये सब, मतलब नहीं मालूम था मुझे। फिर मैंने बोला चलो एक, एक बार देखते हैं, तो मुझे कुछ जो विजडम था वो एक घंटा देखा, बोला ये तो भाई कुछ अलग ही है। फिर मैंने पिछले सारे एपिसोड देखे और उसका जो था वो कंप्लीट किया, और उसके बाद मैंने फिर नहीं अभी सब करना है और तीन घंटे बैठ के जो भी कंप्लीट करना है उसके बाद पूरे दिन की शुरुआत करें।
चिन्मय, आपको करते करते ऐसा नहीं लगा कि ध्यान तो सिर्फ ओल्ड पीपल का होता है, मम्मियाँ करती हैं, दादियाँ करती हैं?
हाँ, मतलब पहले लगता था, इसलिए तो मैं मतलब देखते हैं, मतलब इतना सीरियसली नहीं लेता था। पर जब मैंने पहला ध्यान किया तब मुझे समझ में आया, और मुझे लगता है तो मुझे तो यही लगा कि यार ये तो ज़रूरी है सबके लिए और ये करना ही चाहिए सबने, उसमें ऐसा कुछ नहीं है, खुद के लिए टाइम निकाल सकते हैं हम लोग। जैसे हम लोग रनिंग करते हैं, योगा करते हैं, वैसे ध्यान करना बहुत ज़रूरी है।
खुद का तरक्की चाहिए तो ध्यान जरूरी है। तो आप में क्या बड़ा चेंज आया ध्यान करने के बाद, जिससे ध्यान की तरफ आप इतना अट्रैक्ट हुए?
बदलाव तो बहुत आए, एक स्थिरता मिली, थॉट लेवल में शांतता आ गई, बिना मतलब वो पास्ट में रहना फ्यूचर में रहना ये सब नहीं, अभी प्रेजेंट में रहो, ये सब तो सीखने मिला। पर जिससे मैं प्रैक्टिकली जूझ रहा था उसमें बदलाव आ गया। यानी मतलब ध्यान में आने से पहले या फिर लॉकडाउन के पहले से ही तीन चार साल तो मुझे नींद नहीं आती थी, मतलब पता नहीं, मतलब करवटें लेते रहता था
पूरा रात आपका करवट लेते लेते
हाँ, और फिर कभी तीन बजे दो बजे या अपने आप आँख लगती थी। तो ऐसा होते गया, हो रहा था। पत्री जी का एक वीडियो है, ऐसे में मतलब ध्यान में आने से पहले माँ मुझे पत्री जी की वीडियो दिखाती थी, तो वो मैं वीडियो हमेशा देखता था, हमेशा, क्योंकि पत्री जी का बोलने का स्टाइल, उनका आवाज़, उनका समझाना, वो अपने आप मतलब एक, एक बॉन्डिंग कर देता है, हाँ, तो मैं उनके वीडियोस देखता था, सब सुनता था, पर वो ध्यान में नहीं बैठा था।
आपके दिल को छू जाता है ना।
फिर वो ध्यान माँ ने बाद में बोला। तो एक दिन क्या हुआ, माँ ने आ, ऐसी वीडियो देख रहा था, तो उस वीडियो में एक उनकी लाइन थी, अगर नींद नहीं आ रही है तो ध्यान करो बाबा।
उसे देखा, बोला नींद नहीं आ रही तो ध्यान करो बाबा। और उन्होंने वही बोला कि मतलब रात भर ध्यान कर सकते हैं, ये वो सब डिटेल में बता रहे थे। तो मुझे लगा कि ये मैसेज मेरे लिए,
वो छू गया, वो वाक्य आपके मन को छू गया।
हाँ कि ये मेरे लिए है, नींद नहीं आ रही है तो ध्यान करो, और जिससे मैं छूझ रहा था। फिर मैं बोला ठीक है। फिर मैंने अपने आप में एक बोलते हैं ना एक प्रण लिया कि जो भी हो मैं कुछ देखूंगा नहीं, जो भी है मतलब नेचुरल नींद चाहिए ना मुझे, जब तक नींद नहीं आएगी मैं ध्यान करने बैठूंगा, देखते आ
इतना बड़ा संकल्प।
हाँ देखते हैं, फिर वो नहीं देखना है मुझे, और कुछ ऑप्शन मिल गया अभी। और पत्री जी बोल रहे हैं
तो कितने दिन में आपकी नींद रेगुलराइज हो गई फिर?
दस, दस दिन शायद, हफ्ता या दस दिन।
सिर्फ 10 दिन में?
हाँ
आपने इतने सालों की जो बुरी आदत थी उससे 10 दिन में काबू पा लिया।
हाँ हाँ, बुरी आदत और नींद। पहले तो तीन तीन घंटा मैं बैठने लगा, मतलब जब भी पहले दिन तो मैं तीन घंटा ऐसे बैठा था, हाँ चलो म्यूजिक लगाओ, हेडफोन डालो, ध्यान करो जो आप बोल रहे थे वो। और ऐसे कर कर के फिर दस दिन में मुझे पता, पता नहीं अभी मैंने लास्ट टाइम वो वीडियो कब देखा है वैसे। और नींद तो नॉर्मल है, नहीं आते तो, तो ठीक है ध्यान करो, और क्या है।
वो तो और बेनिफिट हो गया कि नींद नहीं आ रही है तो ध्यान बढ़ गया।
हाँ हाँ,
बहुत सुंदर। पर आपके दोस्तों की क्या राय है जब आप ध्यान करते हो?
उनको तो मैं स्टोरीज वोरीज डालता हूँ इंस्टा पे और यहाँ वहाँ, तो उनको मालूम है मैं क्या करता हूँ, उनको ये नहीं मालूम कि मैं क्या है वगैरह। तो जो पूछते हैं मुझे अरे क्या है ज़रा मुझे बताना, तो मैं उनको बताता हूँ कि ऐसा ऐसा है, एक कॉल करता हूँ या वीडियो कॉल करता हूँ। पर कुछ कुछ लोग तो मतलब शुरुआत में जो मेरे अच्छे दोस्त हैं उनको मैं बोलने की कोशिश करता हूँ अरे भाई ध्यान करो बहुत अच्छा रहता है और लाइफ में बहुत अच्छा चेंज आ रहा है, पर्सपेक्टिव मिलता है लाइफ में, ये सब जो है। तो बोलते हैं अरे नहीं यार इतना टाइम नहीं है, लाइफ इतना फास्ट है, ये सब करके कैसे बैठूँ मैं, ऐसा वैसा बोलते हैं। तो मैं, मुझे तो पहले शुरुआत में गुस्सा आया कि ठीक है अभी, पर मुझे लगता है कि म-, मेरे साथ जो अच्छा हुआ है वो सबके साथ हो, इसीलिए मैं मतलब फोर्स करता हूँ, कभी-कभी तो फोर्स ही करता हूँ। <laughs> कुछ अच्छे दूसरे के नहीं भर दो फॉर्म भर, बोला ना वो बाद में बोल मुझे चालीस दिन के बाद बोल जो भी बोलना है, अभी तू कर मेरे लिए कर, ऐसा बोलता हूँ। कोई अगर नहीं बोला तो नहीं ठीक है भाई, एज ए विश।
पर वो आपके इससे दूर तो नहीं भागते कि अब ये तो ध्यान करने लग गया, अब इसकी कंपनी में क्या फ़ायदा बैठ के?
ऐसा मतलब पता नहीं, पर लॉकडाउन के बाद जैसे मैं मिलना शुरू हुआ तो एक अलग ही एनर्जी के साथ मिलना होता है उनसे। दूर तो नहीं भागते वो, पर वो सोचते रहते क्या है, मतलब अलग से देखते रहते हैं, अरे क्या हो गया इसका लाइफ में, थोड़ा चेंज लग रहा है, कुछ अलग ही इसका ग्लो आ रहा है, जो भी है मतलब। तो वो अपने आप में सोचते रहते हैं, फिर पूछते हैं अरे भाई जो तू करता है उसमें उसका दिख रहा है रिजल्ट, मतलब थैंक यू
<laughs> वेरी गुड, बहुत सुंदर।
है, मतलब पॉजिटिव है। पर उनको वही जैसे मेरा था कि अरे यार वो भी आएंगे, अब मैं आ रहा हूँ तो मैं उनको लेके आऊँगा ही।
डेफिनेटली।
तो ध्यान में आने के बाद आपको अपने जीवन का लक्ष्य मिला?
हाँ, जीवन का लक्ष्य बोल सकते हैं। पहले था, मतलब बचपन से मुझे ना पैसों के लिए पता नहीं क्या, और बहुत ही ये है, एक प्यार है और जो भी है, तो मेरा यही था सपना। तो एक्टर, और अभी मैं इन्वेस्टर भी हूँ। हाँ, सब देखता हूँ क्या करना है, और भी पढ़ा, वो भी ध्यान में आने के बाद कि मुझे ये भी समझ में कि मैं और भी सोच सकता हूँ, और तो फिर मैं वो भी फील्ड ये किया।
तो ध्यान में आने के बाद ये कैसे बढ़ा आपका?
नॉलेज अपने आप सामने आने, आने लगा कि चलो ये करते हैं वो करते हैं। फिर मुझे जो बचपन से मुझे समझ में था, समझ जो बच, बचपन से मुझे समझ थी कि नहीं पैसे तो बहुत बनाने हैं, है, पर ध्यान में आने के बाद मुझे लगा, मुझे समझ में आया क्यों बनाने हैं। तो मेरा जीवन का लक्ष्य मिला है, तो बनना तो है ही हमें, मतलब बहुत सारे फाइनेंशियल फ्रीडम तो सबका सपना है, सबको करना है, पर वो क्या करना है मुझे उस पैसों से, खुद का तो होगा, वो तो है नॉर्मल ही है। उसके बाद मुझे समझ में आया कि नहीं, पिरामिड बनाने हैं, पिरामिड बनाने हैं, अन्नदान करना है, मतलब जब भी अपना वर्कशॉप होगा तो उसके लिए मुझे हेल्प करनी है फाइनेंशियली। तो ये मुझे जीवन का लक्ष्य है कि मुझे बहुत सारे पिरामिड में मतलब इन्वेस्ट बोल सकते हैं, क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट ही है ताकि लोगों की चेतना बढ़ेगी, दुनिया की चेतना बढ़ेगी।
ये आपको कैसे समझ में आया? अपने आप चेंज आया कि जो पैसा आएगा उसको आपको पिरामिड में लगाना है, ये अंदर से इंट्यूशन आना शुरू हुआ आपको?
हाँ, वो वर्कशॉप्स करने के बाद सेठ विजडम किया, जे टी टी पी, बाकी सभी सारे वर्कशॉप किए, तो वो सब वर्कशॉप के बाद समझ में आया कि कुछ बड़ा कर सोचो, जो इतनी मतलब पहले सोचती हम मेरे लिए करना है, मैं मतलब मेरी फैमिली जो भी है उनके लिए करना है, ये छोटी सोच अभी सो, छोटी सोच लगती है। अब बड़ी सोच क्या हो गई ध्यान में आने के बाद कि नहीं, सबके लिए करना है, पूरे विश्व के लिए करना है। और जो संस्था PSSM पत्री जी की जो पूरे विश्व के लिए काम कर रही है, तो उसके साथ मैंने अपना जो भी है लाइफ गोल्स, लाइफ अचीवमेंट्स, मैंने उनके साथ मर्ज कर दिया बोल सकते हैं आप। तो वो बड़ा हो गया अपने आप, मतलब विजन ही बड़ा हो गया। हम छोटा सोच ही नहीं सकते ध्यान में आने के बाद, जो भी सोचते हैं हम लोग बड़ा ही सोचते हैं। तो ये बड़ा बदलाव है।
वाह, छोटी सोच से ध्यान में आने के बाद सोच ही बड़ी हो गई
हाँ, और नॉर्मल सोच ही बड़ी सोच रहती है।
और जीवन का लक्ष्य मिल गया अपना, ध्यान प्रचार करना है, पिरामिड में अपना कंट्रीब्यूशन देना है सब।
हाँ, हाँ, ध्यान प्रचार।
तो जिस गुरु ने आपको ये सब सिखाया उस गुरु का क्या महत्व है?
गुरु का महत्व मैं बोल सकता हूँ, एक एग्जाम्पल देता हूँ कि जैसे हमारा सोलर सिस्टम है, सूर्यमाला बोलते हैं, जिसमें हम सारे पृथ्वी है, मंगल है, गुरु है, शनि है, तो सूर्य के सामने सब घूमते हैं। ओके, तो बाजू सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? गुरु ग्रह है, जो सबसे बड़ा है अपने सौर मंडल में। तो गुरु क्या करता है, गुरु की गुरुत्व गुरुत्वाकर्षण तो इतनी बड़ी होती है कि जो भी छोटे छोटे एस्ट्रॉइड्स, पत्थर जो भी पृथ्वी के पास आते हैं, गुरु वो अपने आप गुरु के पास अपने आप वो चली जाती है और गुरु के आजू बाजू में घूमते रहते हैं। और जो भी एस्ट्रॉइड्स रहेंगे, जो भी पत्थर आने वाले हैं, जो पृथ्वी या अन्य ग्रहों पे शायद नुकसान पहुंचा सकते हैं।
नुकसान पहुंचे।
तो वैसे ही हमारे मानव के ज़िंदगी में, लोगों की ज़िंदगी में गुरु का भी महत्व उतना ही है कि जो एक्स्ट्रा नॉइज़ है ज़िंदगी में, अनवांटेड नॉइज़, वो निकाल के सब दूर कर देते हैं और हमें, जैसे हम खुद पृथ्वी है और हमें वो पूरा एकदम सेफ क्लीन करते हैं और एक अच्छी दिशा दिखाते हैं। तो यही महत्व है।
पितामह हमें गॉड्स बुलाते हैं, फ्रेंड्स बुलाते हैं,
Dear gods, dear friends, dear masters,
फ्रेंड्स, हाँ जी, तो सुन के गुदगुदी होती है। <laughs>
मतलब ऐसे कैसे बोल सकता है कोई गुरु? खुद आपको ही गॉड बोल रहा है, आपको ही फ्रेंड्स बोल रहा है, तो मतलब गुरु और है ही नहीं कंसेप्ट, मतलब इसीलिए वो कनेक्ट होते हैं बहुत ज़्यादा। तो ये अलग ही है, मतलब पत्री जी ने कुछ अलग ही दे दिया है कि यह सोच के परे है ये। Friends, we are friends, we are all gods.
पितामह और एक चीज़ बोलते हैं, मास्टर बनो।
हाँ, मास्टर्स बन।
तो जब वो ऐसा बोलते हैं तो क्या भाव है उनका?
हाँ, तो पहले तो बोलते थे कैसे बनूंगा मास्टर्स, मतलब ये था, बर्डन था, बनना है, अभी भी बनना है। अभी भी मैं ध्यान सिखाने जाता हूँ लोगों को। सेहत विजडम करने के बाद तो और ऊर्जा मिली है, तो अभी मैं सीधा, मतलब ये नहीं सोचता कि अरे कैसे सिखाऊँ क्या ये सब था, अभी वो मैंने छोड़ दिया। मुझे जाना बताना बस, मेरा काम उतना ही है। तो जैसे आपने बोला कि मास्टर्स कैसे बनना है, तो ये सब करने के बावजूद भी मैं खुद जो अठारह प्रिंसिपल्स दिए है पत्री जी ने, खुद पर मैं काम कर रहा हूँ। जिस दिन मुझे लगेगा कि अठारह सूत्रों पे मैं काम करना शुरू कर दिया, काम तो चालू है पर पूरे ज़िंदगी में, पूरे लाइफ में, चलने बोलने में, सोचने में जब अठारह प्रिंसिपल्स घुल मिल जाएंगे तब मैं खुद को मास्टर्स बोलूँगा। अभी भी हूँ मैं मास्टर्स, पर मुझे वो मेरा विजन है कि मैं तभी खुद को मास्टर बताऊंगा जब मैं अठारह प्रिंसिपल्स डेडिकेटिंगली फॉलो करूँगा।
बिल्कुल, कि ध्यान तो मैं सिखा ही रहा हूँ, पर खुद की मास्टरी भी ज़रूरी है कि मैं अपने ऊपर।
हाँ। हाँ, मैं खुद का मास्टर बनना चाहता हूँ पहले।
चिन्मय, पितामह के अठारह प्रिंसिपल आप फॉलो करते हैं, उन पितामह से कभी मिलना हुआ आपका?
हाँ, दो हज़ार इक्कीस नवंबर में महाध्यान कुंभ था, तो पहली बार मुझे मौका मिला पत्री जी को मिलने का और बहुत ही बहुत ही अच्छा बहुत ही अच्छा लगा था। उन हाथ में हाथ पकड़ा था उनका और वो बहुत ही अलग फीलिंग थी। और जब मैं बाहर खड़ा था तब अंदर आने वाले लोग सब रो रहे थे, तो बोला इतने इतना अच्छा मौका है, रो के रो के क्यों आ रहे बाहर। जब मैं अंदर गया और जब मैंने उनको देखा तो मेरे आँखों से अपने आप आंसू आने लगे, तो वो अलग ही फीलिंग थी। तो मुझे समझ में आया कि अच्छा ये हो रहा है सब, <laughs> और अच्छा लगा मिलके बहुत।
अंदर मिलना नहीं, एक पूरा लाइफ का ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है अंदर, तो जो आंसू आ रहे हैं वो उस ट्रांसफॉर्मेशन का प्रतीक है।
हाँ हाँ, क्योंकि ये जो मैं जिन चीज़ों से मैं जा रहा था पर्सनल लाइफ में, ध्यान में आने के बाद चेंज हो गया। वो उसके लिए था कि thank you for meeting me, जो भी है थैंक यू, ग्रैटिट्यूड.
तो पितामह भले अब इस भौतिक शरीर में नहीं रहे, उनके लिए कुछ भाव प्रकट करेंगे।
जब ये समझ में आया तो मुझे लगा ही नहीं था, मैं तो सोच रहा था और दस साल मस्त में मिलते रहूँगा, जाते रहूँगा, करताल और जो भी है बहुत एक्सप्लोर करना था उनके साथ। पर जब ये समझ में आया तो बोला अरे ऐसे कैसे अचानक से हो गया। पर उन्होंने तो यही सिखाया ना, यही सिखाया कि it is a part of a game, कि ये होना ही है, मतलब जीवन है मृत्यु है। फिर पहले दिन तो मैं कंट्रोल किया नहीं, हाँ सर ने बोला है, पर जब ध्यान में बैठा तो बहुत रोया मैं, अंदर से रोया, मतलब थोड़ा हल्का किया खुद को। फिर दूसरे दिन जब उनका था महासमाधि, तो अगले दिन स्टील का प्लेट लिया, चमचा लिया और हम लोग, मैं और माँ बजा बजा के हम लोग उत्सव मना रहे थे। और उसके बाद यही भाव है मेरा कि वो मेरे अंदर है अभी, और पिताजी, पितामह पत्री जी मेरे अंदर ही है। और, और जब भी मैं कुछ गलत करता हूँ या कुछ करता हूँ तो मुझे लगता है कि और <laughs> अंदर ही और देख रहे हैं मुझे, तो ये रहता है हमेशा। और जो भी उन्होंने सीख दी है, जो भी उन्होंने बताया है, वो एक ही है अभी कि सबको बताना है, जो भी है मेरे आजू बाजू में लोग हैं, फैमिली है, उन तक लेके जाना है और बाहर भी मतलब।
थैंक यू चिन्मय जी, हमारे दर्शकों को इतने अच्छे मैसेज देने के लिए और इतना उनको उत्साहित करने के लिए कि ध्यान क्यों करना चाहिए।
Thank you.
दर्श इसके साथ ही मैं रेनू अग्रवाल अब आपसे आज्ञा लेती हूँ। फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड में एक नए मास्टर के साथ। तब तक बने रहिए PMC hindi के साथ। नमस्कार।
Hum Hain PSSM पत्री जी के संग, Hum Hain PSSM सांसों के संग।